दुर्योधन तक पांडवों की वीरता का समाचार तो पहुँच चुका था, किंतु क्या वह समय रहते उन्हें पहचान पाया? जानते हैं इस अध्याय में। आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप इन वीडियोस को लाइक, शेयर या सब्सक्राइब नहीं भी कर सकते तो इन्हें पूरा अवश्य सुनें। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, तदनंतर राजा दुर्योधन उस समय दूतों की बात पर विचार करके बहुत देर तक मन ही मन कुछ सोचता रहा। उसके बाद उसने सभासदों से कहा, कार्यों के अंतिम परिणाम को ठीक ठीक समझ लेना अत्यंत कठिन है। अतः आप सब लोग इस बात को समझ लें कि Pandav कहाँ चले गए। इस तेरहवें वर्ष में पांडवों के अज्ञातवास का अधिकांश समय बीत चुका है और थोड़े ही दिन शेष हैं। यदि शेष समय में Pandav इसी प्रकार यहाँ व्यतीत कर लें तो वे प्रतिज्ञा पालन के भार से मुक्त हो जाएँगे। फिर तो वे सत्यवती Pandav मद की धारा बहाने वाले गजराजों और विषधर सर्पों के समान क्रोध में भरकर निश्चय ही कौरवों के लिए दुखदाई हो जाएँगे। वे सब समय की नियत अवधि को जानते हैं, अतः कहीं ऐसा वेश धारण करके छिपे होंगे जिससे उन्हें पहचान पाना कठिन हो गया है। इसलिए आप लोग शीघ्र उनका पता लगाने की चेष्टा करें, जिससे वे क्रोध को दबाकर उतने ही समय के लिए अर्थात बारह वर्षों के लिए पुनः वन में चले जाएँ। ऐसा होने पर ही मेरा यह राज्य दीर्घकाल तक के लिए निर्द्वंद, व्यग्रता शून्य तथा निष्कंटक हो जाएगा। यह सुनकर कर्ण ने कहा, भरतनंदन, तब शीघ्र ही दूसरे कार्यकुशल गुप्तचर भेजे जाएँ, जो धूर्त होने के साथ ही छिपे रहकर अपना कार्य अच्छी तरह कर सके। वे गुप्त रूप से धन धान्य संपन्न एवं जन समुदाय से भरे हुए देशों में जाएँ। वहाँ सुरमय सभाओं में सिद्ध संन्यासी महात्माओं के आश्रमों में, राजनगरों में, नाना प्रकार के तीर्थों और सर्वोत्तम स्थानों में वहाँ निवास करने वाले मनुष्यों से विनयपूर्ण युक्ति से पूछकर उनका पता लगावें। Pandav छिपकर किसी गुप्त स्थान में निवास करते होंगे, अतः जो कार्य साधन में तत्पर, उन्हें अच्छी तरह पहचानने वाले बुद्धिमानी से स्वयं भी छिपकर कार्य करने वाले और अत्यंत कुशल हों, ऐसे अनेक गुप्तचर नदी तटवर्ती कुंजों, तीर्थों, गांवों, नगरों, रमणीय आश्रमों, पर्वतों तथा गुफाओं में जा जाकर उन्हें खोजे। तदनंतर सदा पाप भावना में अनुरक्त रहने वाले दुर्योधन से छोटा भाई दुशासन इस प्रकार बोला, राजन, नरेश्वर, जिन गुप्तचरों पर हमारा अधिक विश्वास हो, उन्हें देने योग्य सब साधन देकर पुनः पांडवों की खोज के लिए भेजा जाए। कर्ण ने जो बात कही है, वह सब हम करें। इनके बताए हुए स्थानों में जहां जहां घूमकर सभी गुप्तचर उनका पता लगावें। ये तथा और भी बहुत से लोग एक देश से दूसरे देश में विधिपूर्वक खोज करें। अभी तक तो पांडवों के गंतव्य स्थान, निवास तथा प्रवृत्ति का कुछ भी पता नहीं लग रहा। या तो वे अधिक गुप्त स्थान में छिपे हैं या समुद्र के उस पार चले गए हैं। यह भी संभव है कि अपने को शूरवीर मानने वाले उन पांडवों को इस महान वन में अजगर निकल गए हों, अथवा वे किसी विषम परिस्थिति में पड़कर सदा के लिए नष्ट हो गए हों। अतः कुरुनंदन, मनुजेश्वर, आप अपने चित्त को स्वस्थ करके जो ठीक समझ में आवे वह कार्य पूर्ण उत्साह के साथ करें। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय तदनंतर तत्वदर्शी महापराक्रमी द्रोणाचार्य ने कहा, Pandav लोग शूरवीर, विद्वान, बुद्धिमान, जितेंद्रिय, धर्मज्ञ, कृतज्ञ और अपने बड़े भाई धर्मराज युधिष्ठिर की आज्ञा मानने वाले उनके भक्त हैं। ऐसे महापुरुष ना तो नष्ट होते हैं और ना किसी से तिरस्कृत ही होते हैं। उनमें धर्मराज तो नीति, धर्म और अर्थ के तत्व को जानने वाले, भाइयों द्वारा पिता की भांति सम्मानित, धर्म पर अटल रहने वाले, सत्यपरायण और भाइयों में सबसे ज्येष्ठ हैं। राजन, उनके भाई भी अपने से बड़ों के अनुगामी और अपने महात्मा बंधु श्रीमान अजातशत्रु युधिष्ठिर के भक्त हैं। धर्मराज भी सब भाइयों पर अत्यंत स्नेह रखते हैं। जो इस प्रकार आज्ञापालक, विनयशील और महात्मा हैं, ऐसे अपने छोटे भाइयों का नीतिज्ञ धर्मराज कैसे भला नहीं करेंगे। अतः मैं अपनी बुद्धि और अनुभव की दृष्टि से यह देखता हूं कि Pandav लोग अपने अनुकूल समय के आने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। वे नष्ट नहीं हो सकते। इस समय जो कुछ कहना है वह खूब सोच विचार कर शीघ्र किया जाना चाहिए। इसमें विलंब करना ठीक नहीं है। सभी विषयों में धैर्य रखने वाले उन पांडवों के निवास स्थान का ही ठीक ठीक पता लगाना चाहिए। वे सभी शूरवीर और तपस्या से आवृत हैं, अतः उन्हें पाना कठिन है। पालानी पर भी उन्हें पहचानना तो और भी कठिन है। कुंती पुत्र युधिष्ठिर शुद्धचित्त, गुणवान, सत्यवान, नीतिमान, पवित्र और तेज के पुंज हैं, अतः उन्हें पहचानना असंभव है।
आँखों से दिख जाने पर भी मनुष्य को मोह लेने वाले वह पहचान में कैसे आएँगे? इसलिए इन बातों को अच्छी तरह सोच समझकर ही हमें कोई काम करना चाहिए। ब्राह्मण, गुप्तचर, सिद्ध पुरुष अथवा जो दूसरे लोग उन्हें पहचानते हो, उनके द्वारा पुनः उन सब की खोज करानी चाहिए। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, इसके पश्चात भरतवंशियों के पितामह, देशकाल के ज्ञाता वेद शास्त्रों के विद्वान, तत्वज्ञानी और संपूर्ण धर्मों को जानने वाले शांतनु नंदन भीष्म जी ने आचार्य द्रोण की बात पूरी होने पर कौरवों के हित के लिए आचार्य के कथन से मेल खाती हुई यह बात कौरवों से कही। उनकी यह बात धर्म की युधिष्ठिर से संबंध रखने वाली तथा धर्म से युक्त थी। वह दुष्ट पुरुषों के लिए सदा दुर्लभ और सत्पुरुषों को सदैव प्रिय लगने वाली थी। इस प्रकार भीष्म जी ने वहाँ सत्पुरुषों द्वारा प्रशंसित सम्यक वचन कहा। सब विषयों के तत्वज्ञ तथा विप्रवर आचार्य द्रोण ने जैसा कहा है, वह ठीक है। वास्तव में Pandav समस्त शुभ लक्षणों से संपन्न, साधु पुरुषोचित नियमों एवं व्रत के पालन में तत्पर, वेदोक्त व्रत के पालक, नाना प्रकार की श्रुतियों के ज्ञाता, बड़े बूढ़ों के उपदेश और आदेश के पालन में संलग्न, सत्यपरायण तथा शुद्ध व्रत धारण करने वाले हैं। वे अज्ञातवास के नियत समय को जानते हैं, इसलिए उसका पालन कर रहे हैं। Pandav क्षत्रिय धर्म में नित्य अनुरक्त रहकर सदा भगवान श्री कृष्ण का अनुगमन करने वाले हैं। वे उत्तम वीर पुरुष, महात्मा, महाबलवान तथा साधु पुरुषों के लिए उचित कर्तव्य का भार वहन कर रहे हैं। अतः वे कष्ट भोगने या नष्ट होने योग्य नहीं हैं। Pandav अपने धर्म तथा उत्तम पराक्रम से सुरक्षित हैं, अतः वे नष्ट नहीं हो सकते। यह मेरा निश्चित विचार है। भरतनंदन, पांडवों के विषय में मेरी बुद्धि का जो निश्चय है उसे बताता हूँ। जो उत्तम नीति से संपन्न है उसकी उस नीति का अनुसंधान दूसरे अनीति परायण मनुष्य नहीं कर सकते। पांडवों के संबंध में अपनी बुद्धि से भलीभांति सोच विचार कर मुझे जो युक्ति संगत जान पड़ता है वही उपाय हम यहाँ कर सकते हैं। मैं उसे द्रोह के कारण नहीं, तुम्हारे भले के लिए बताता हूँ। ध्यान देकर सुनो। युधिष्ठिर की जो नीति है उसकी मेरे जैसे पुरुषों को कभी निंदा नहीं करनी चाहिए। उसे अच्छी नीति ही कहनी चाहिए। अनीति कहना किसी प्रकार ठीक नहीं है।
तात, जो वृद्ध पुरुषों के अनुशासन में रहने वाला और सत्यपालक है, वह धीर पुरुष यदि साधु पुरुषों के समाज में कुछ कहना चाहता है तो उसे यहाँ सर्वथा धर्म प्राप्त करने की इच्छा से यथार्थ एवं उचित बात ही कहनी चाहिए। अतः इस तेरहवें वर्ष में धर्मराज युधिष्ठिर के निवास के संबंध में दूसरे लोग जैसी धारणा रखते हैं, वैसा मैं नहीं मानता। तात, जिस नगर या राष्ट्र में राजा युधिष्ठिर निवास करते होंगे, वहाँ राजाओं का अकल्याण नहीं हो सकता। जहाँ राजा युधिष्ठिर होंगे, उस जनपद के लोगों को दानशील, उदार, विनयी और लज्जाशील होना चाहिए। जहाँ राजा युधिष्ठिर होंगे, वहाँ के मनुष्य सदा प्रिय वचन बोलने वाले, जितेंद्रिय, कल्याण भागी, सत्यपरायण, हृष्टपुष्ट, पवित्र और कार्यकुशल होंगे। वहाँ कोई ना तो दूसरे के दोष देखने वाला होगा और ना ईर्ष्यालु, न किसी के मन में अभिमान होगा, न मात्सर्य। वहाँ के सब लोग स्वयं ही धर्म में तत्पर होंगे। उस देश या जनपद में प्रचुर रूप से वेद ध्वनि होती होगी, यज्ञों में पूर्णाहुतियाँ दी जाती होंगी और बड़ी बड़ी दक्षिणाओं वाले बहुत से यज्ञ हो रहे होंगे। वहाँ मेघ सदा ठीक ठीक वर्षा करता होगा, इसमें संशय नहीं है। वहाँ की भूमि पर खेती लहलहाती होगी और वहाँ निवास करने वाली प्रजा सर्वथा निर्भय होगी। वहाँ गुणयुक्त धान्य, सरस, फल, सुगंधयुक्त माला और मांगलिक शब्दों से युक्त वाणी सुलभ होगी। वहाँ जिसका स्पर्श सुखदायक हो, ऐसी शीतल एवं मंद वायु चलती होगी। धर्म और ब्रह्म के स्वरूप का विचार पाखंड शून्य होगा। जहाँ राजा युधिष्ठिर होंगे, वहाँ भय का प्रवेश नहीं हो सकता। उस जनपद में गांवों की अधिकता होगी और वे गौएँ कृश या दुर्बल न होकर खूब हृष्ट-पुष्ट होंगी। उनके दूध, दही और घी भी बड़े स्वादिष्ट तथा हितकारी होंगे। जिस देश में राजा युधिष्ठिर होंगे, वहाँ गुणकारी पेय और सरस भोज्य पदार्थ सुलभ होंगे। जहाँ राजा युधिष्ठिर होंगे, वहाँ रस, स्पर्श, गंध और शब्द सभी विषय गुणकारी होंगे और मन को प्रसन्न करने वाले दृश्य देखने को मिलेंगे। इस तेरहवें वर्ष में राजा युधिष्ठिर जहाँ कहीं भी होंगे, वहाँ के समस्त द्विज, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य अपने अपने धर्मों का पालन करते होंगे और धर्म भी अपने गुण तथा प्रभाव से संपन्न होंगे।
तात, पांडवों से संयुक्त देश में ये सब विशेषताएँ होंगी। वहाँ के लोग प्रसन्न, संतुष्ट, पवित्र और विकार शून्य होंगे। देवता और अतिथियों की पूजा में सबका सर्वतोभावेन अनुराग होगा। सभी लोग दान को प्रिय मानेंगे। सब में भारी उत्साह भरा होगा और सभी अपने अपने धर्म के पालन में तत्पर होंगे। जहाँ राजा युधिष्ठिर होंगे, वहाँ के लोग अशुभ को छोड़कर शुभ के अभिलाषी होंगे। यज्ञों का अनुष्ठान उनके लिए अभिष्ट कार्य होगा और वे श्रेष्ठ व्रतों को धारण करने वाले होंगे। तात, जहाँ राजा युधिष्ठिर रहते होंगे, वहाँ के लोग असत्य भाषण का त्याग करने वाले, शुभ, कल्याण एवं मंगल से युक्त शुभ वस्तुओं की प्राप्ति के इच्छुक तथा शुभ में ही मन लगाने वाले होंगे। सदा इष्टजनों का प्रिय करना ही उनका व्रत होगा। कुंती पुत्र युधिष्ठिर धर्मात्मा है। उनमें सत्य, धैर्य, दान, परम शांति, अटल क्षमा, लज्जा, श्री, कीर्ति, उत्कृष्ट तेज, दयालुता और सरलता आदि गुण सदा रहते हैं। अतः अन्य साधारण मनुष्यों की तो बात ही क्या है? द्विजाति भी उन्हें नहीं पहचान सकते। इसलिए जहाँ ऐसे लक्षण पाए जाए, वहीं बुद्धिमान युधिष्ठिर का यत्न पूर्वक छिपाया हुआ निवास स्थान हो सकता है। वहीं उनका उत्कृष्ट आश्रय होना संभव है। इसके विपरीत में और कोई बात नहीं कह सकता। कुरुनंदन, यदि मेरी बातों पर तुम्हें विश्वास हो तो इसी प्रकार सोच विचार कर जो काम करने से तुम्हें अपना हित जान पड़े, उसे शीघ्र करो। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, इसके पश्चात महर्षि शरद्वान के पुत्र कृपाचार्य ने उस समय यह बात कही। राजन, वयोवृद्ध भीष्म जी ने पांडवों के विषय में जो कुछ कहा है, वह युक्तियुक्त तो है ही, अवसर के अनुकूल भी है। उसमें धर्म और अर्थ दोनों ही सन्निहित हैं। वह सुंदर, तात्विक और सकारण है। इस विषय में मेरा भी जो कथन है, वह भीष्म जी के ही अनुरूप है। उसे सुनो। तुम लोग गुप्तचरों से पांडवों की गति और स्थिति का पता लगवाओ और उसी नीति का आश्रय लो जो इस समय हितकारिणी हो।
तात, जिसे सम्राट बनने की इच्छा हो, उसे साधारण शत्रु की भी अवहेलना नहीं करनी चाहिए। फिर जो युद्ध में संपूर्ण अस्त्र शस्त्रों के संचालन में कुशल हैं, उन पांडवों की तो बात ही क्या है। अतः इस समय जबकि महात्मा Pandav छद्मवेश धारण करके, अर्थात वेश बदलकर गुप्त रूप से छिपे हुए हैं, अज्ञातवास की जो नियत अवधि थी वह प्राय समाप्त हो चली है। स्वराष्ट्र और परराष्ट्र में अपनी कितनी शक्ति है, इसे समझ लेना चाहिए। इसमें संदेह नहीं कि उपयुक्त समय आते ही Pandav प्रकट हो जाएँगे। अज्ञातवास का समय पूर्ण कर लेने पर कुंती के वे महाबली, अमित पराक्रमी, महात्मा पुत्र Pandav महान उत्साह से संपन्न हो जाएँगे। अतः इस समय तुम्हें अपनी सेना, कोष और नीति ऐसी बनाई रखनी चाहिए जिससे समय आने पर हम उनके साथ यथावत संधि अथवा बाण संधान कर सकें। तात, तुम स्वयं बुद्धि से भी विचार कर अपनी संपूर्ण शक्ति कितनी है इसकी जानकारी प्राप्त कर लो। तुम्हारे बलवान और निर्बल सब प्रकार के मित्रों में निश्चित बल कितना है, यह भी जान लेना चाहिए। भारत, उत्तम, मध्यम और अधम तीन प्रकार की सेनाओं की स्थिति समझो। उत्तम और मध्यम सेनाएँ प्रसन्न हैं या अप्रसन्न, इसे जान लो। तब हम शत्रुओं से संधि या बाण संधान कर सकते हैं। साम अर्थात समझना, दान अर्थात धन आदि देना, भेद अर्थात शत्रु में फूट डालना, दंड देना और कर लेना। इन नीतियों के द्वारा शत्रु पर आक्रमण करके दुर्बलों को बल से दबाकर, मित्रों को मेलजोल से अपनाकर और सेना को मिष्ट भाषण एवं वेतन आदि देकर अपने अनुकूल कर लेना चाहिए। इस प्रकार उत्तम कोष और सेना को बढ़ा लेने पर तुम अच्छी सफलता प्राप्त कर सकोगे। उस दशा में बलवान से बलवान शत्रु क्यों ना आ जाए, और वे Pandav हों या दूसरे कोई, यदि सेना और वाहन आदि की दृष्टि से उनमें अपनी अपेक्षा न्यूनता है तो तुम उन सबके साथ युद्ध कर सकोगे। नरेंद्र, इस प्रकार अपने धर्म के अनुकूल संपूर्ण कर्तव्यों का निश्चय करके यथा समय उसका पालन करोगे तो दीर्घकाल तक सुख भोगोगे। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, तदनंतर दुर्योधन उन महात्माओं का वचन सुनकर दो घड़ी तक कुछ विचार करता रहा। फिर मंत्रियों से इस प्रकार बोला, मंत्रियों, मैंने पूर्वकाल में जनसाधारण की बैठक में आपस की बातचीत के समय शास्त्रों के विद्वान, ज्ञानी, वीर एवं पुण्यात्मा पुरुषों के निश्चित सिद्धांत के विषय में कुछ ऐसी बातें सुनी हैं जिनसे नीति की दृष्टि के अनुसार मैं मनुष्यों के बलाबल की जानकारी रखता हूँ। इस समय मनुष्य लोक में दैत्य, मानव तथा राक्षसों में चार ही ऐसे पुरुष सिंह सुने जाते हैं जो इस भूतल पर आत्मबल, बाहुबल, धैर्य तथा शारीरिक शक्ति में इंद्र के समान है। वे ही समस्त प्राणधारियों में उत्तम हैं। बल में उनकी समानता करने वाला दूसरा कोई नहीं है। उन सब में सदा एक समान प्राण शक्ति मानी गई है। वे संपूर्ण बल और पराक्रम से संपन्न हैं। उनके नाम इस प्रकार हैं। बलदेव, भीमसेन, पराक्रमी मद्रराज शल्य तथा कीचक। इनमें कीचक का चौथा स्थान है। इनके समान कोई पांचवां वीर मेरे सुनने में नहीं आया। वे सभी परस्पर समान बलशाली तथा मौका पड़ने पर एक दूसरे को जीतने के लिए उत्सुक रहे हैं। इनके मन में एक दूसरे के प्रति सदा रोष भरा रहा है। ये परस्पर बाहुयुद्ध करना चाहते थे। इस आधार पर मैं भीमसेन का पता पा लेता हूँ और मेरे मन में स्पष्ट रूप से यह बात आ जाती है कि Pandav अभी जीवित हैं। अब मुझे ऐसा लगता है कि विराटनगर में कीचक को भीमसेन ने ही मारा है। सैरंध्री को मैं द्रौपदी समझता हूँ। इस विषय में कोई अधिक विचार नहीं करना चाहिए। मुझे संदेह है कि द्रौपदी के निमित्त से भीमसेन ने ही गंधर्व का नाम धारण करके रात्रि के समय महाबली कीचक को मारा होगा। भीमसेन के सिवा दूसरा कौन ऐसा वीर है जो बिना अस्त्र शस्त्र के केवल शारीरिक शक्ति और बाहुबल से कीचक को मार सकता है तथा उसके संपूर्ण अंगों को चूर चूर करने और शीघ्रतापूर्वक अस्थि, चर्म एवं मांस के उस चूर्ण समुदाय को मसलकर मांस पिंड बना देने में समर्थ हो। अतः यह निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि दूसरा रूप धारण करके भीमसेन ने ही यह पराक्रम किया है। गंधर्व नामधारी भीम ने ही कृष्णा के लिए रात के समय सूतपुत्रों का वध किया है। इसमें संशय नहीं है।
पितामह भीष्म ने युधिष्ठिर के निवास के प्रभाव से देश और जन समुदाय के जो गुण बताए हैं, उनमें भी बहुत से गुण मत्स्य राष्ट्र में दूतों द्वारा मेरे सुनने में आए हैं। इससे मैं मानता हूं कि Pandav राजा विराट के रमणीय नगर में निवास करते हैं और छद्म वेश धारण करके गुप्त रूप से विचरते हैं। अतः वहां की यात्रा करनी चाहिए। हम लोग वहां चलकर मत्स्य राष्ट्र को तहस नहस करेंगे और राजा विराट के गौधन पर अपना अधिकार कर लेंगे। उनके गौधन का अपहरण कर लेने पर निश्चय ही Pandav भी हम लोगों के साथ युद्ध करेंगे। ऐसी दशा में यदि अज्ञातवास का समय पूर्ण होने से पूर्व ही हम पांडवों को देख लेंगे तो उन्हें पुनः दूसरी बार बारह वर्षों के लिए वन में प्रवेश करना पड़ेगा। अतः दोनों में से एक भी हो जाए तो भी हमें लाभ ही है। इस रण यात्रा से हमारे कोष की वृद्धि होगी और शत्रु का नाश हो जाएगा। मत्स्य देश का राजा विराट मेरे प्रति तिरस्कार का भाव रखकर यह भी कहा करता है कि पूर्वकाल में धर्मराज युधिष्ठिर ने जिसका पालन पोषण किया हो, वह दुर्योधन के अधिकार में कैसे जा सकता है। अतः निश्चय ही मत्स्य देश पर आक्रमण करना चाहिए। वहां की यात्रा अवश्य की जाए। यदि आप सब लोगों को अच्छा लगे तो मैं इस कार्य को नीति के अनुकूल मानता हूं। तो कौरवों को पांडवों के बारे में पता चल ही गया। सभी पांडवों को न सही, भीम और सैरंध्री अर्थात द्रौपदी को उन्होंने सही अनुमानित किया। द्रोणाचार्य, भीष्म पितामह सभी पांडवों को अज्ञातवास में ढूंढ निकालने के पीछे क्यों पड़े थे? क्या वे समय रहते पांडवों को अज्ञातवास से बाहर ला पाएंगे? जानते हैं अगले अध्यायों में। आप सभी को कोटि कोटि साधुवाद, आपने इन वीडियोस को इतना प्रेम दिया। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।